लेथ में टेल स्टॉक से सिलेंडर मतलब एकदम कॉन्सेंट्रिक बैठ जाए। तो एग्जामिनर क्वेश्चन क्या पूछता है आपसे यहाँ पे, इंटरव्यू में क्वेश्चन क्या बनता है कि तब तो हमारे लिए थ्री जॉ चक बेस्ट है, लेकिन हमारे लिए फोर जॉ चक बेस्ट होता है। Hello everyone, welcome to my YouTube channel mechengg talks। तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग? I hope सब अच्छे होंगे और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने वो दोनों videos देख लिया होगा। कौन कौन से वीडियो, मतलब JIGS AND FIXTURES का पूरा लेक्चर, कंप्लीट लेक्चर, और GRINDING WHEEL का जो मैंने अभी एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने ग्लेजिंग, ट्रूइंग, ड्रेसिंग और, और लोडिंग को अच्छे से समझाया हुआ है। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज़ पहले आप उन दोनों वीडियो को देख लीजिएगा, तब इस वीडियो में आप देखेंगे तो जो आप क्वेश्चन लगाएंगे आपको बहुत अच्छा लगेगा कि आप ये ये सारे क्वेश्चन आपको आ रहे हैं। ठीक है, इन दोनों videos का लिंक मैं अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को देखने के बाद ही क्वेश्चन लगाइएगा ताकि आप पूरा अच्छे से क्वेश्चन समझ में आएगा कि ये क्वेश्चन आखिर यहाँ से ऐसे क्वेश्चन बनता है। ठीक है, चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और इस वीडियो में हम क्या देखेंगे, इस वीडियो में हम देखेंगे जितने भी हमारे लास्ट ईयर, चाहे वो AE का पेपर हो, JE का पेपर हो, गेट का पेपर हो, ईएससी का पेपर हो, जितने भी लास्ट ईयर पेपर्स में इन दोनों टॉपिक से क्वेश्चन आए थे, मैक्सिमम मैंने सभी क्वेश्चंस को इन सबसे उठा लिया है, कवर कर लिया है, तो वो हमको फोर्टी प्लस क्वेश्चन मिले हैं। तो मैं इन सभी क्वेश्चन का एक सेट आप, आपके लिए लेके आया हूँ और इसमें कुछ होमवर्क क्वेश्चन भी होंगे जो आपके लिए मैं होमवर्क के लिए दूंगा। तो प्लीज़ अगर आप लोगों को आ, मतलब सीरियसली हैं आप लोग, तो प्लीज़ जो होमवर्क क्वेश्चन मैं दूंगा उसका जवाब प्लीज़ मुझे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप लोग इन्फॉर्म कर दिएगा, मतलब बताइएगा कि आप लोगों को आ रहा है, और जिसको जो क्वेश्चन नहीं आएगा प्लीज़ बताइएगा कि आपको क्या क्वेश्चन नहीं आ रहा है। ठीक है, अगर क्वेश्चन नहीं आता प्लीज़ मुझे आप लोग ये बता दिएगा कि आपको क्या क्वेश्चन नहीं आया जिससे मैं आपकी हेल्प कर सकूं। ठीक है, चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारे क्वेश्चन क्या क्या होने वाले हैं। ठीक है, तो, तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे आ रहा होगा। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है। फर्स्ट क्वेश्चन बोलता है when the space between two consecutive abrasive is less in grinding upon machining ductile materials, how chips weld these abrasives and after some time wheel is rubbing over work without cutting. This phenomena is called glazing, loading, dressing and truing. Question को आप मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, थोड़ा क्वेश्चन की लैंग्वेज थोड़ा ऐसे इसने ट्विस्ट कर दिया है। क्वेश्चन क्या बोलता है, ध्यान से समझिएगा। क्वेश्चन बोलता है when the space between two consecutive abrasives is less in grinding, मतलब ये हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, ग्राइंडिंग कर रहा है कोई भी हमारा ग्राइंडिंग कर रहा है, ठीक है, तो ग्राइंडिंग करने में ये क्या बोल रहा है कि जो एब्रेसिव यहाँ पे होते हैं, ये जो एब्रेसिव्स होते हैं वही बोल रहा है when the space between two consecutive abrasive is less in grinding, मतलब जब इन एब्रेसिव्स के बीच का स्पेस है जो कम हो जाएगा। क्यों कम हो जाएगा? क्योंकि वर्क पीस की जो चिप्स होंगी वो जाके इसमें बैठ जाएंगी। जब वो बैठ जाएंगी तो उसका क्या कहते हैं स्पेस कम हो जाएगा और चिप्स इसी के बीच इसी में जाके वेल्ड वेल्ड हो जाएंगी, मतलब ये हमारा गर्म रहेगा, GRINDING WHEEL गर्म रहेगा, तो ये चिप्स निकल के इसके बीच में जाके फंस जाएंगे, मतलब GRINDING WHEEL के एब्रेसिव्स के बीच में जो स्पेस रहेगा उसमें चिप्स जाके फंस जाएंगी। तो ये क्वेश्चन का जो मतलब है यही है कि जब चिप्स यहाँ से निकल के यहाँ फंस जाएंगी, इसकी जगह कम हो जाएगी, स्पेस कम हो जाएगा दो एब्रेसिव्स के बीच का, तो इस फिनोमिनन को मैंने उस फिनोमिनन को हम क्या बोलते हैं? ऑलरेडी मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, इस फिनोमिनन को हम लोडिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इस फिनोमिनन को हम लोडिंग बोलते हैं, लोडिंग बोलते हैं। और इसका एक टर्म और होता है, वो होता है क्लॉगिंग। लोडिंग या clogging of grinding wheel, clogging, clogging of grinding wheel. Friends, तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी सही होगा, लोडिंग। और ये क्वेश्चन आपका T S, T S P S C A में क्वेश्चन ये आपका आया हुआ है। ये क्वेश्चन आपको T S P S C A में, मतलब Telangana state public service commission के असिस्टेंट इंजीनियर के एग्जाम में ये क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है। तो इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज आप लोग अच्छे से पढ़िए, जो क्वेश्चंस मैं लेके आया हूँ ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, कोई भी इधर उधर के फालतू क्वेश्चंस नहीं कि मैंने बुक से उठाया और आपको यहाँ, यहाँ पर लाके मैंने सॉल्व करा दिया, ऐसा कुछ नहीं है। जितने भी क्वेश्चंस मैं करा रहा हूँ, सीरीज करा रहा हूँ, वो सारे लास्ट ईयर AE JE के क्वेश्चंस ही हैं। और आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे मैंने दो सेट ऑलरेडी अपलोड कर चुका है, मैंने दो सेट ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, दो सेट बना के। अगर आपने अभी तक उन दोनों सेट को नहीं देखा है, प्लीज आप लोग इस वीडियो को देखने के बाद उन दोनों सेट को देख लीजिएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन क्या बोलता है? अगला क्वेश्चन बोलता है which locator is best suited for location of a round shape job. मतलब हमें राउंड शेप जॉब को लोकेट करना है तो वो, अ, जो हम लोकेटर इस्तेमाल करेंगे वो हमारा लोकेटर कौन सा होगा? Wedge locator, pin locator, stop locator या वी लोकेटर। मैंने ऑलरेडी अपने JIGS AND FIXTURES के लेक्चर में अपलोड की, अ, आप लोगों को समझाया था कि सिलेंड्रिकल जॉब या हेमिस या सेमी सिलेंड्रिकल जॉब को लोकेट करने के लिए हम वी लोकेटर का इस्तेमाल करते हैं। वी लोकेटर हमारा ऐसे होता है, ये होता है हमारा वी लोकेटर, ये होता है हमारा वी लोकेटर। और यहाँ पे हम अपने सिलेंड्रिकल जॉब को, सिलेंड्रिकल जॉब को यहाँ पे रख देते हैं, यहाँ पे अपने सिलेंड्रिकल जॉब को रख देते हैं और ये ऐसे लोकेट हो जाती है हमारी सिलेंड्रिकल जॉब, ठीक है। समझ में आया ना? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी सही होगा कि राउंड शेप्ड जॉब को हम वी लोकेटर पे लोकेट करते हैं, ठीक। थर्ड क्वेश्चन क्या है? थर्ड क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ रहा होगा, बोलता है the following is not true for jigs and fixtures. Jigs and fixtures के सापेक्ष में इसमें से क्या सही नहीं है? ये क्वेश्चन आपका यूकेपीएससी ए में आया हुआ है, यूकेपीएससी ए में ये क्वेश्चन आपका आया हुआ है, ठीक है। तो ऑप्शन में क्या बोलता है? ऑप्शन बोलता है rapid production, automatic location, lesser manufacturing cost, higher speed can not be use. तो मतलब बोल रहा है JIGS AND FIXTURES का अगर इस्तेमाल करेंगे तो क्या सही नहीं है? तो ऑप्शन नंबर डी होगा इसका, higher speed can not be use. ऐसा कुछ नहीं है, हम जब JIGS AND FIXTURES का इस्तेमाल इसीलिए करते हैं कि हमारा रेट ऑफ प्रोडक्शन इंक्रीज कर जाए, मतलब उसमें हम हायर स्पीड्स इजिली अचीव कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा इसका कि higher speed can not be use, हम हायर स्पीड का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है when the surface of the grinding wheel develops a smooth and shining surface, it is said to be.
मतलब जब GRINDING WHEEL का सरफेस पूरा स्मूथ हो जाएगा और शाइनिंग हो जाएगा, उसमें शाइनिंग आएगा, मतलब शाइनिंग मतलब क्या है, ग्लास लाइक अपीयरेंस। मैंने ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन किया है ग्लास लाइक अपीयरेंस किसमें आता है, ग्लास लाइक अपीयरेंस हमारा ग्लेजिंग में आता है। मतलब इसका ऑप्शन नंबर ए दिया है लोडिंग, बी दिया है ग्लेजिंग, सी दिया है ट्रोइंग और डी दिया है नन ऑफ दिस। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, ग्लेजिंग। ग्लेजिंग में क्या होता है, मैंने ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन किया है। ग्लेजिंग में हमारा मतलब अगर हम लगातार अपने GRINDING WHEEL का इस्तेमाल, हम मान लीजिए हमारा GRINDING WHEEL है और कंटिन्यूअसली हम GRINDING WHEEL का इस्तेमाल करते हैं, लगातार हम GRINDING WHEEL का यूज करते जा रहे हैं, तो लगातार करने से ये पूरा इस्तेमाल जो, ये पूरा एब्रेसिव है वो ये पूरा प्लेन हो जाएगा, मतलब पूरा घिस जाएगा और इसमें ग्लास लाइक अपीयरेंस मिलेगा हमें, glass like, glass like appearance हमको इसमें मिलेगा, ठीक है। और जब ऐसा हमको स्मूथ सरफेस मिलता है तो उसी को हम बोलते हैं ग्लेजिंग, उसी को हम बोलते हैं ग्लेजिंग ऑफ द ग्राइंडिंग, और हमारा GRINDING WHEEL जो है ग्लेज हो गया, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी सही होगा, ग्लेजिंग, ठीक। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है, which grinding wheel will more economic for grinding of soft work piece. मतलब सॉफ्ट वर्क पीस की ग्राइंडिंग के लिए हम कौन सा GRINDING WHEEL इस्तेमाल करेंगे, soft grinding wheel, hard grinding wheel, normal grinding wheel या एनी ऑफ देम। देखो ये हमेशा ये अपना थंब रूल लेके चलना कि जब भी हमारी वर्क पीस सॉफ्ट होगी तो हम हार्ड GRINDING WHEEL का इस्तेमाल करेंगे, और जब भी हमारा वर्क पीस हार्डर होगा तो हम सॉफ्ट GRINDING WHEEL का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि हमें क्लॉगिंग और ग्लेजिंग से बचना है, ठीक है। तो इसके दो, दो मेन रीजन होते हैं, क्लॉगिंग और ग्लेजिंग के जो मेन रीजंस होते हैं वो मैंने ऑलरेडी अपने लेक्चर में एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, हार्ड GRINDING WHEELS, मतलब सॉफ्ट वर्क पीस की ग्राइंडिंग करने के लिए हम हार्ड GRINDING WHEELS का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, ये आपका ओपीएससी AE में आया हुआ है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है jigs are not use in one of the following, मतलब इनमें से किसमें जिग हमारा इस्तेमाल नहीं होता है, location, clamping of the component, safety या नन ऑफ दिस। तो फ्रेंड इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, सेफ्टी। हम ऐसा नहीं कह सकते कि हम सेफ्टी इंश्योर कर रहे हैं जिग का यूज करके, ऐसा कुछ नहीं है। सेफ्टी के लिए हम अलग से कुछ लेते हैं, इक्विपमेंट लगाते हैं जिससे हमारा इक्विपमेंट सेफ रहेगा। हम जिग का इस्तेमाल खाली करते हैं अपने टूल को गाइड करने के लिए और वर्कपीस को होल्ड करने के लिए, सेफ्टी के लिए हम जिग का इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, सेफ्टी के लिए हम जिग का इस्तेमाल नहीं करते, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये क्वेश्चन आपका यूके पीएससी ए में आया हुआ था। तो क्वेश्चन क्या बोलता है, क्वेश्चन बोलता है which of the following operations does not use a jig, मतलब इसमें से किस ऑपरेशन के लिए हम जिग का इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो option number A turning, B drilling, C reaming या डी टैपिंग। तो फ्रेंड्स हम ड्रिलिंग, रीमिंग और टैपिंग में जिग का इस्तेमाल करते हैं, जबकि टर्निंग के लिए हम FIXTURES का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, टर्निंग, ठीक। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन बोलता है which grinding wheel will be more economic for grinding of hard work piece. Option A soft grinding wheel, option B hard grinding wheel, option C normal grinding wheel, option D any of them. तो मैंने बताया था ना अभी आपको लास्ट क्वेश्चन में ऐसे क्वेश्चन आया था कि सॉफ्ट grinding WHEEL का इस्तेमाल हम करेंगे हार्डर मटेरियल्स के लिए और हार्ड grinding WHEEL का इस्तेमाल करते हैं सॉफ्टर मटेरियल्स के लिए। तो क्वेश्चन क्या बोलता है कि हमें हार्ड वर्क पीस की ग्राइंडिंग करनी है तो हम सॉफ्ट grinding WHEEL का इस्तेमाल करेंगे, मतलब इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, सॉफ्ट grinding WHEEL. ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है the simplest and low cost clamp used in jigs and fixtures. मैंने ऑलरेडी आपको टाइप्स ऑफ क्लैंप्स एक्सप्लेन किया हुआ jigs and fixtures में। तो बोलता है इसमें से कौन सा क्लैंप सबसे सिंपल होता है और लो कॉस्ट होता है। तो option number A strap clamp, B can clamp, मतलब ये कैम क्लैंप होगा, कैन से छाप दिया cam clamp, option C toggle clamp, option D equaliser. तो इसका ऑप्शन नंबर ए होगा स्ट्रैप क्लैंप। ठीक है, ये बहुत ईजी होता है, ये बहुत सिंपल होता है स्ट्रैप क्लैंप हमारा। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है? नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है which of the following is not true in case of jigs and fixtures. मतलब ये क्वेश्चन आपका आया था यूके पीएससी AE 2012 में, तो बहुत इजी क्वेश्चन था। इसमें से बोलता है कौन सा इसमें है जो जिग एंड फिक्सचर के लिए सही नहीं है। तो option A consistency in dimension, option B fast production speed is not possible, option C auto location control, option D none of above. तो फ्रेंड्स इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, fast production speed is not possible. ऐसा नहीं है, हम jigs and fixture का इस्तेमाल ही करते हैं कि अपने हम स्पीड ऑफ प्रोडक्शन को इंक्रीज कर सकते हैं, मतलब प्रोडक्शन स्पीड हम फास्ट कर सकें। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है the removal of dull grains in order to make grinding wheel sharp is called as. मतलब हमें डल ग्रेन्स को grinding WHEEL से निकालना है तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? Option A clogging, option B glazing, option C dressing, option D loading. तो फ्रेंड बहुत इजी क्वेश्चन है, इसका ऑप्शन नंबर सी होगा ड्रेसिंग। मतलब इसको मैं आपको समझाता हूँ कि ड्रेसिंग का इस्तेमाल हम करते हैं अपना क्या कहते हैं डल ग्रेन्स को निकालने के लिए, और कैसे करते हैं। तो ये हमारा होता है grinding WHEEL और यहाँ पे हम स्टार ड्रेसर का इस्तेमाल करते हैं। ऐसा होता है हमारा स्टार ड्रेसर। तो यहाँ पे एक एंगल पे हम स्टार ड्रेसर को इसके अगेंस्ट में प्रेस करते हैं। ठीक है, grinding WHEEL के अगेंस्ट में हम स्टार ड्रेसर को प्रेस करते हैं ड्रेसिंग करने के लिए, उसकी हेल्प से हम ड्रेसिंग कर पाते हैं। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, ड्रेसिंग। ठीक है, और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। हमारा अगला क्वेश्चन है, ये हमारा अगला क्वेश्चन जो आया था ये सीआईएल में आया था, कोल इंडिया लिमिटेड में, एमटी में ये क्वेश्चन आया था। तो क्वेश्चन क्या बोलता है, Which of the following locating device is used to locate cylindrical job. देखो जो लास्ट क्वेश्चन आया था ना उसमें राउंड शेप जॉब बोला था, यहाँ पे इसने सिलेंड्रिकल जॉब बोल दिया है। कुछ नहीं, आस-, आसान है। ऑप्शन क्या दिया है, drill jig, V block, angle plate, metal pin. तो मैंने ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन किया था कि वी ब्लॉक का इस्तेमाल हम round shape, semi circular shape और सिलेंड्रिकल शेप के लिए हम वी ब्लॉक का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, बी ब्लॉक। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है which of the following is not a work holding device. ये आपका U J V N L A में आया था, ये क्वेश्चन आपका U J V N L A में क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपका आया था। ठीक है, बोलता है which of the following is not a work holding device. इसमें से कौन सा वर्क होल्डिंग डिवाइस नहीं है? A V block, B chuck, C steady rest या D none of above. Friends V block मैंने बताया आपको वर्क होल्डिंग डिवाइस है। चक हमारा लेथ में इस्तेमाल होता है, चक जो होता है हमारा वो लेथ में इस्तेमाल होता है। एक होता है थ्री जॉ चक, देखो इससे इंटरव्यू में क्वेश्चन बनता है। एक होता है फोर जॉ चक, ध्यान रखना आप लोग, इससे इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो हम चक का इस्तेमाल करते हैं वो वर्क होल्डिंग डिवाइस के लिए करते हैं लेथ में, बट एक होता है हमारा थ्री जॉ, एक होता है हमारा फोर जॉ। तो थ्री जॉ में क्या होता है, हम थ्री जॉ चक में ऐसे एक मतलब एक प्रॉपर एंगल पे तीन जॉ लगे होते हैं यहाँ पे, और जब हम सिलेंड्रिकल जॉ हमको जब यहाँ पे होल्ड करना होता है तो किसी एक जॉ को हम टाइट करेंगे तो ऑटोमेटिक स्पाइरल पीछे स्पाइरल, स्पाइरल लगा होता है, ऑटोमेटिक ये सारे जॉ जो है अपने अपने ए, ए, मतलब ऑटो में ही एक को हम टाइट करेंगे, ये ऑटोमेटिक एक साथ आगे आएंगे और अपने जॉब को कॉन्सेंट्रिकली पकड़ लेंगे, होल्ड कर लेंगे। लेकिन जो वहाँ फोर जॉ होता है, फोर चक जॉ होता है, वहाँ पे 90 डिग्री पे चार जॉ लगे होते हैं और इन चारों जॉ को हमें इंडिविजुअली टाइट करना पड़ता है अपने वर्कपीस को होल्ड करने के लिए। मतलब इसको भी टाइट करेंगे हम, इसको भी टाइट करेंगे हम, इसको भी टाइट करेंगे हम, इसको भी टाइट करेंगे हम। जब हम चारों को पूरा प्रॉपरली हमें पूरा एंगल मतलब डिस्टेंस मेजर कर करके हम इसको टाइट करते हैं ताकि हमारा जॉब जो है लेथ में टेल स्टॉक से सिलेंडर मतलब एकदम कॉन्सेंट्रिक बैठ जाए। तो एग्जामिनर क्वेश्चन क्या पूछता है आपसे यहाँ पे, इंटरव्यू में क्वेश्चन क्या बनता है कि तब तो हमारे लिए थ्री जॉ चक बेस्ट है, लेकिन हमारे लिए फोर जॉ चक बेस्ट होता है। तो एग्जामिनर यही क्वेश्चन पूछता है कि फोर जॉ चक हमारे लिए क्यों बेस्ट होता है, जबकि इसमें हम सब में इंडिविजुअली टाइट करते हैं, इसमें एक ही बार टाइट कर दिया और ये होल्ड कर लिया एक बार में, तो इसमें हमारा हमको समय कम लगा, इसमें हमको समय अधिक लगा, फिर भी हमारा फोर जॉ चक को बेस्ट क्यों माना जाता है, ये एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है क्यों माना जाता है। मैं ये बताता हूँ, इसलिए बताता हूँ क्योंकि अगर हमको मान लो इरेगुलर, इरेगुलर जॉब्स को होल्ड करना होगा तो वहाँ पे ये जॉब फेल हो जाएगा, ये चक फेल हो जाएगा, क्योंकि इरेगुलर जॉब्स को होल्ड करने के लिए ये नहीं, ये नहीं कर पाएगा, ये इधर उधर भाग जाएगा इरेगुलर जॉब। जबकि इसमें हम इरेगुलर जॉब्स को ऑलरेडी होल्ड कर लेंगे किसी भी एक को आगे पीछे करके, इसीलिए हमारा फोर जॉ चक को अच्छा मानते हैं। ये आपका इंटरव्यू क्वेश्चन है, ठीक है।
तो आपका इस क्वेश्चन का आंसर नंबर क्या होगा? स्टेडी रेस्ट भी, स्टेडी रेस्ट भी जो हमारे लेथ में, स्टेडी जो हमारे लेथ में हम वर्कपीस लगाते हैं, जो हमारा बहुत लंबा वर्कपीस हो जाता है, तब हम उसको होल्ड करने के लिए स्टेडी रेस्ट का इस्तेमाल करते हैं। तो ये ये जो वर्क होल्डिंग डिवाइस है, वी ब्लॉक भी हमारी वर्क होल्डिंग डिवाइस है, चक भी हमारा वर्क होल्डिंग डिवाइस है और स्टेडी रेस्ट भी हमारा वर्क होल्डिंग डिवाइस है। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, नन ऑफ द अबव। ठीक है, समझ में आया ना? चलो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्या बोलता है? नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है as continuous use of grinding wheel, the grinding wheel starts rubbing against the workpiece instead of cutting. Due to this decrease in sharpness, this is known as. मतलब वही क्वेश्चन है, क्वेश्चन की लैंग्वेज घुमा रहा है खाली। बोलता है कि लगातार हम GRINDING WHEEL का इस्तेमाल कर रहे हैं और लगातार GRINDING WHEEL की रबिंग हो रही है अगेंस्ट द वर्कपीस, जिससे कि उसकी शार्पनेस खत्म हो गई। तो इसको हम क्या बोलेंगे? लोडिंग, ड्रेसिंग, ग्लेजिंग या क्लॉगिंग। तो इसको हम बोलेंगे ग्लेजिंग। इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, ग्लेजिंग। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखो अब ये क्वेश्चन हमारा थ्री टू वन प्रिंसिपल से, three two one principle of location मैंने ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन किया हुआ है, प्रॉपर मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है कि what is three two one principle of location. इसीलिए आपसे बार बार रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप लोग क्वेश्चन को याद करते हैं तो क्वेश्चन को याद मत करिए, जाके इस वीडियो को आप देखिए, आप थ्री टू वन पूरा अच्छे से सीख जाएंगे, उससे और क्वेश्चन बनता है आप उसको भी सीख जाएंगे। तो प्लीज क्वेश्चन को याद मत करिए, क्वेश्चन को समझने की कोशिश करिए कि ये क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है और इस क्वेश्चन से क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे आ गया होगा। क्वेश्चन बोलता है in the three to one principle of fixture three refers the number of, मतलब जो हमारा थ्री टू वन होता है प्रिंसिपल ऑफ लोकेशन, उसमें थ्री क्या है? तो ऑप्शन है setup possible, clamp required, locating positions या रिपोजिशन ऑफ प्राइमरी फेस। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, लोकेटिंग पोजीशंस। मतलब थ्री टू वन में हम थ्री पिन का इस्तेमाल करते हैं, टू पिन का इस्तेमाल करते हैं और वन पिन का इस्तेमाल करते हैं डिग्री ऑफ फ्रीडम को रेस्ट्रिक्ट करने के लिए। और हम इन ती, ये तीन दो पाँच एक छः, इन छः पिन का इस्तेमाल करके हम नाइन डिग्री ऑफ फ्रीडम को रेस्ट्रिक्ट कर लेते हैं। बारह में से बारह डिग्री ऑफ फ्रीडम होती है, उसमें से हम नाइन डिग्री ऑफ फ्रीडम को रेस्ट्रिक्ट कर लेते हैं और तीन को हम छोड़ देते हैं, जिससे कि हम अपने वर्क पीस को जिग और FIXTURES पे लोड अनलोड कर सकें। ठीक है, अगर आपको यहाँ कोई कंफ्यूजन है, कुछ भी नहीं समझ में आता है, प्लीज आप इस वीडियो को देख लीजिएगा और उसके बाद अगर फिर भी नहीं समझ में आता है कमेंट करके मुझे बताना आपको क्या नहीं समझ में आ रहा है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी सही होगा, लोकेटिंग पोजीशंस। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? अ, अगला क्वेश्चन बोलता है a device which holds and locates a workpiece during an inspection or for a manufacturing operation is known as. Uh, option दिया हुआ है फिक्सचर, जिग, लेथ, टेम्पलेट्स। मतलब बोलता है एक ऐसी डिवाइस है जो हमारे वर्कपीस को होल्ड भी करती है और लोकेट भी करती है, बट इसमें टूल की बात कहीं नहीं किया है कि टूल को लोकेट कर रहा है, गाइड कर रहा है कि नहीं। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, फिक्सचर। और अगर इसमें टूल की बात कर देता है तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होता है, जिग। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए सही है, फिक्सचर। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है FIXTURES are used in which of the following operations. इसमें से किसमें FIXTURES का इस्तेमाल करते हैं? Option A milling, option B turning, option C both A and B, option D none. तो, अ, फिक्सचर का इस्तेमाल हम मिलिंग और टर्निंग दोनों के लिए करते हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, बोथ ए एंड बी। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है S G V N E T में आया था, मतलब एस जी वी एन में ये क्वेश्चन हमारा आया था। तो क्वेश्चन क्या बोलता है? क्वेश्चन बोलता है, बहुत ही आसान आसान क्वेश्चन आते हैं फ्रेंड, इसीलिए बोल रहा हूँ आप लेक्चर में देखते हैं आपको बहुत ईजी लगेगा सवाल लगाना। ठीक है, क्वेश्चन क्या बोलता है, the purpose of jigs and fixtures is to. इसमें से JIGS AND FIXTURES का पर्पज क्या है? पहला इंक्रीज मशीनिंग एक्यूरेसी, दूसरा फैसिलिटेट इंटरचेंजेबिलिटी, तीसरा decrease cost on quality control, चौथा ऑल ऑफ द अबव। तो मैंने ऑलरेडी अपने लेक्चर में एक्सप्लेन किया हुआ why, why we are use jigs and fixture, उससे रिलेटेड क्वेश्चन ही आया हुआ है। तो एक भाई है हमारे विजय प्रकाश, उन्होंने बोला था कि प्लीज आप लेक्चर्स के बाद में भी क्वेश्चन ऐड कर दिया करिए, तो मैंने ऐड करना स्टार्ट किया, बट मैंने इसलिए क्वेश्चन से नहीं ऐड किए थे क्योंकि मुझे पता था कि मैं इसका अलग से सीरीज लेके आऊँगा। तो विजय भाई आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मुझे, अ, मतलब एडवाइस दिया था ऐड करने के लिए, उसके लिए थैंक यू फ्रेंड्स। और आपके पास भी कोई भी एडवाइस हो, कुछ भी आपको मुझे बताना हो, प्लीज़ कमेंट कर देना, मैं जरूर उस पर कुछ ना कुछ कर दूंगा। ठीक है, वीडियो बना दूंगा, जो भी क्वेश्चन है समझ में आता है उसमें वीडियो अपलोड कर दूंगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ऑल ऑफ दीज। ठीक, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है which of the following locator is used for location from internal diameter. देखो मैंने एक्सप्लेन किया था ना, एक डायमंड पिन लोकेटर और एक राउंड पिन लोकेटर, बस वहीं से क्वेश्चन उठाया है। ये बोल रहा है कि हम इंटरनल डायमीटर के लिए किस लोकेटर का इस्तेमाल करते हैं। तो हम इंटरनल डायमीटर्स के लिए जो हमारे पिन टाइप लोकेटर होते हैं, पिन टाइप लोकेटर्स का इस्तेमाल करते हैं हम इंटरनल डायमीटर को लिए। ये होता है हमारा राउंड पिन, ये हमारा round pin locator, round pin locator मतलब जो हमारे पिन टाइप लोकेटर होते हैं उनका इस्तेमाल करते हैं हम इंटरनल डायमीटर्स ऑब्जेक्ट्स को लोकेट कराने के लिए। और एक होता है हमारा diamond pin locator. Diamond pin locator बहुत ही इंपॉर्टेंट लोकेटर, उससे एग्जाम में क्वेश्चन आता है। डायमंड पिन में क्या होगा, उसका शेप डायमंड शेप का होगा, मतलब वो हमारा लोकेटर कुछ ऐसा दिखाई देगा आपको। डायमंड पिन लोकेटर जो है वो आपको ऐसा दिखाई देगा, ऐसा मतलब, अ, यहाँ से डायमंड के पिन लगे होते हैं ऐसा। आप इसको ऊपर से देखेंगे तो ये आपको लोकेटर कुछ ऐसा दिखाई देगा।
ठीक है, ये आपका लोकेटर है, ये आपका सर्कुलर ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी सही होगा, पिन टाइप लोकेटर। ठीक, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बीपीएससी AE में भी आ चुका है और जेपीएससी AE में भी आ चुका है। तो यही सेम क्वेश्चन दो बार रिपीट हो चुका है। तो क्वेश्चन क्या बोलता है, a diamond locating pin is used in jigs and fixtures because. हम डायमंड लोकेटिंग पिन्स का jigs and fixtures में यूज क्यों करते हैं? पहला, diamond is very hard and wear resistance. दूसरा, it occupies very little space. Third है, it helps in assembly with tolerance on central distance. Fourth है, इट हैज लॉन्ग लाइफ। तो फ्रेंड इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, it helps in assembly with tolerance on central distance. क्यों? देखो समझो मैं क्यों बता रहा हूँ इस चीज को, क्योंकि जब हम टॉप व्यू देखेंगे, मान लो ये कोई हमारा, ये हमारा कोई, ये हमारा कोई वर्क पीस है और ये हमारा कोई जिग की बॉडी है और यहाँ पे हमने, यहाँ पे हमने, अ, पिन को अपने लगाया हुआ है, यहाँ हमारा राउंड हेड पिन लगा हुआ है, यहाँ हमारा जो है राउंड हेड पिन लगा, ये हमारा वर्क पीस है और यहाँ हमारा कोई डायमंड पिन लगा हुआ है, ठीक है, ध्यान समझना, ये हमारा डायमंड पिन लगा है, ठीक है, ये हमारा वर्क पीस है, ठीक है। इसको हम टॉप व्यू में अगर देखेंगे, टॉप व्यू में क्या दिखाई देगा हमको, टॉप व्यू में ये, ये हमारा वर्क पीस ऐसे दिखाई देगा, ये वर्क पीस का होल ऐसे दिखाई देगा, ठीक है, ऐसे दिखाई देगा, ठीक है। और ये वाला पिन लोकेटर मान लो ये ऐसे है पिन लोकेटर, ये है, और ये वाला पिन लोकेटर आपको कुछ ऐसे दिखाई देगा, ये ऐसे, ऐसे और ऐसे। देख रहे हो इसका क्लियरेंस देखो, इस सेंटर डिस्टेंस का क्लियरेंस देखो, हर जगह सेम क्लियरेंस। अगर हम पिन को घुमाएंगे तो क्लियरेंस के बीच में कोई भी स-, फर्क नहीं पड़ेगा। बट अगर हम डायमंड पिन को घुमाएंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ पे क्लियरेंस कुछ और है, यहाँ पे क्लियरेंस कुछ और है। तो हम सेंटर डिस्टेंस को इजीली यहाँ पे वेरी करा के एक टॉलरेंस देके, और टॉलरेंस का रेंज होता है उसको हम उसकी, उसके बीच में हम टॉलरेंस देके इजीली वेरी करा सकते हैं with the help of the diamond pin locator. इसीलिए हमारा डायमंड पिन लोकेटर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी सही होगा, it helps in assembly with tolerance on central distance, ठीक है। समझ में आया ना क्वेश्चन? चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तो हमारा नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है, अ, पच्चीस, रुको फ्रेंड्स, हम्म, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है, नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है, अ, jigs are not used in which of the following operation. इसमें से किस ऑपरेशन में हम जिग का इस्तेमाल नहीं करते हैं? मिलिंग, रीमिंग, टैपिंग या ड्रिलिंग। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, मिलिंग। मिलिंग में हम FIXTURES का इस्तेमाल करते हैं, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है the principle most commonly followed for locating work piece in a fixture. ये क्वेश्चन आपका कोल इंडिया लिमिटेड में क्वेश्चन ये एमटी के पेपर में आ चुका है, ठीक। तो ऑप्शन बोलता है 2 3 1, 1 2 3, 3 2 1, तो 1 3 2। मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है कि हम 3 2 1 प्रिंसिपल का इस्तेमाल करते हैं अपने डिग्री ऑफ फ्रीडम को रेस्ट्रिक्ट करने के लिए। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, 3 2 1।
ठीक, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा क्वेश्चन क्या बोलता है, three to one principle is related with, three to one principle किससे रिलेटेड है? पहला option design of locating devices, दूसरा ऑप्शन टूल डिजाइन, तीसरा plant layout design, fourth work sampling. तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, डिजाइन ऑफ लोकेटिंग डिवाइसेस, मतलब लोकेटिंग डिवाइस के डिजाइन के लिए हम थ्री टू वन प्रिंसिपल का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है jigs and fixtures both are, पहला option used for identical part production, दूसरा option used for mass production, third use for both A and B और डी नन ऑफ the above. तो मैंने ऑलरेडी बताया आपको JIGS AND FIXTURES का इस्तेमाल हम दोनों के लिए करते हैं, आइडेंटिकल पार्ट प्रोडक्शन के लिए भी करते हैं और मास प्रोडक्शन के लिए भी करते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, use for both A and B. ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका M P P S C A में आया था दो हज़ार सोलह में। तो क्वेश्चन क्या बोलता है, three to one method of location of jig and fixtures would collectively restrict the work piece in n degree of freedom where the value of n is. मतलब बोल रहा है कि थ्री टू वन प्रिंसिपल का इस्तेमाल हम करते हैं, जो, जो हम थ्री टू वन प्रिंसिपल का इस्तेमाल करते हैं, इससे हम कितने डिग्री ऑफ फ्रीडम को रेस्ट्रिक्ट करते हैं। तो टोटल हमारे पास बारह डिग्री ऑफ फ्रीडम होती है, बारह डिग्री ऑफ फ्रीडम होती हैं, जिसमें से हम N, nine degree of freedom को इजीली रेस्ट्रिक्ट कर लेते हैं थ्री टू वन पिन का इस्तेमाल करके। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, नाइन, नाइन पिन का इस्तेमाल करके, मतलब हम ये थ्री टू वन प्रिंसिपल का इस्तेमाल करके total nine degree of freedom को रेस्ट्रिक्ट कर लेते हैं। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है when we use the jig and fixture then the expenses on quality control will be, मतलब जब हम जिग और फिक्सचर का इस्तेमाल करते हैं तो जो क्वालिटी कंट्रोल पे जो हम एक्सपेंस करते हैं वो क्या होगा, बढ़ जाएगा, घट जाएगा, सेम रहेगा, नन ऑफ the above. तो जब हम जिग एंड फिक्सचर का इस्तेमाल करते हैं तो क्वालिटी कंट्रोल का एक्सपेंस घट जाएगा, मतलब उसमें क्वालिटी पे जो इतना पैसा लगाते थे हम इनिशियली उतना पैसा हम नहीं लगाएंगे। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, डिक्रीज। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्या बोलता है, diamond pin locations is used in fixtures because, देखो सेम वही question diamond pin locator question आया है, बस लैंग्वेज घुमाया है इस क्वेश्चन में। Option number A it does not wear out, option B it takes care of any variation in centre distance between two hole. बस आपको ऑप्शन बी ही मिल गया कि सेंटर डिस्टेंस के वेरिएशन को टॉलरेशन प्रोवाइड करती है, तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, it takes care of any variation in centre distance between two holes. ठीक है, चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब ये आपका टॉलरेंस रेंज का क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या बोलता है, what is the tolerance range on using jig. आपको ये, ये ऑप्शन आपको याद रखना है कि बीस से पचास परसेंट का टॉलरेंस हम देते हैं और टॉलरेंस रेंज हमको जिग का यूज करने पे हमको मिलता है। ऑप्शन क्या क्या दिया था, दो परसेंट, तीन से दस परसेंट, बीस से पचास परसेंट या साठ से सत्तर परसेंट। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, बीस से पचास परसेंट का टॉलरेंस हमें जॉब पे मिलता है जिग के इस्तेमाल करके। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है, बोलता है which phenomenon is called as loss in the sharpness of grind. देखो फ्रेंड्स क्वेश्चन वही है, ऑप्शंस वही है, बस आपको लैंग्वेज चेंज कर करके क्वेश्चंस आपसे पूछ रहा है। तो आप लोग ये, आप लोग निश्चिंत हो जाइए कि आप लोग ये दोनों वीडियो देखने के बाद और ये वीडियो देखने के बाद आपको कोई भी क्वेश्चन इनसे मिस होने वाला है। आप लोग इस चीज़ के लिए निश्चिंत हो जाइए, ठीक है। और जो होमवर्क क्वेश्चन दूंगा प्लीज उसका जवाब मुझे वीडियो से कमेंट सेक्शन में आप लोग दीजिएगा। होमवर्क क्वेश्चन को आप लोग एक बार देख के सॉल्व करेंगे, आप लोगों को वो क्वेश्चन कहीं ना कहीं आपके माइंड में कुछ ना कुछ स्पेस कर जाएगा। इसीलिए बोलता हूँ होमवर्क क्वेश्चन का जवाब आप लोग जरूर दीजिएगा, ठीक है। चलो देखते हैं क्या क्वेश्चन बोलता है। Which phenomenon is called as loss in the sharpness of grinding wheel due to presence of chips in gaps? कुछ नहीं, जब हमारी GRINDING WHEEL के गैप में, एब्रेसिव गैप में चिप्स घुस जाएंगी, उसको हम बोलेंगे कोई फॉरेन मटेरियल आके उस पर लोड हो गया, बैठ गया, क्लॉगिंग कर दिया, तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, लोडिंग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यूकेपीएससी AE 2007 में आया था। क्वेश्चन क्या बोलता है, in order to locate a rectangular block in a jig or fixtures accurately, the following number of movement must be restricted. मतलब वही बात बोल रहा है, रेक्टेंगुलर जॉब को जब हम अपने जिग और FIXTURES पर रखेंगे तो उसके कितने मूवमेंट्स, मतलब कितने डिग्री ऑफ फ्रीडम को हमें रेस्ट्रिक्ट करना है। तो 12 में से हम 9 डिग्री ऑफ फ्रीडम को रेस्ट्रिक्ट करते हैं, 3 डिग्री ऑफ फ्रीडम को हम छोड़ते हैं। वो कौन कौन सा होता है, वो होता है हमारा positive movement in X direction, positive movement in Y direction and positive movement in Z direction. इन तीनों डिग्री ऑफ फ्रीडम को हम छोड़ देते हैं, जिससे कि हमें JIGS AND FIXTURES पे अपने वर्कपीस को लोड अनलोड करने में आसानी हो। तो 12 में से 3 छोड़ देते हैं, टोटल 9 डिग्री ऑफ फ्रीडम को हम रेस्ट्रिक्ट कर लेते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, 9, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन बोलता है a fixtures does not perform the following job. इसमें से FIXTURES कौन सा जॉब नहीं करता है? बस आप लोगों को ये मालूम ही है कि फिक्सचर हमारा वर्कपीस को होल्ड और लोकेट कराता है, बट टूल को गाइड वाइड नहीं करता है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा जो दिया गाइडिंग द टूल। बाकी option number A holding the workpiece, ये हमारा फिक्सचर करता है। Option number B locating the workpiece, ये भी हमारा FIXTURES करता है। But option number C guiding the tool, tool को गाइड नहीं करता, टूल को गाइड और लोकेट हमारा जिग करता है, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यूकेपीएससी AE में भी क्वेश्चन आया हुआ है, बोलता है using of jigs and fixtures lead to. Jigs and fixture का इस्तेमाल करके क्या होगा? देखो हर जगह तो कॉस्ट कम होती है, बट एक कॉस्ट हमारी JIGS AND FIXTURE को इस्तेमाल करने से बढ़ती है। कौन सी है? High operational cost, high maintenance cost, high initial cost, high manufacturing cost. तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, हाई इनिशियल कॉस्ट, क्योंकि जब हम, हम कोई फैक्ट्री बैठाने जा रहे हैं, कोई मशीन लगाने जा रहे हैं, उसमें हम अलग से जिग और फिक्सचर मान लो लगाते हैं तो हमारी इनिशियल कॉस्ट इंक्रीज कर जाती है, तो इसी को बोलते हैं इनिशियल कॉस्ट। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, हाई इनिशियल कॉस्ट, ठीक है। बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है when we use the jigs and fixtures then the total cost of production will be.
जब हम जिग और फिक्सचर का इस्तेमाल करेंगे तो ओवरऑल प्रोडक्शन का कॉस्ट क्या होगा, बढ़ेगा, घटेगा, सेम रहेगा, नन ऑफ दिस, मतलब डिक्रीज, इंक्रीज, रिमेन सेम या नन। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, डिक्रीज, मतलब जिग और फिक्सचर का इस्तेमाल करते हैं हम तो टोटल कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन हमारा घट जाएगा। ठीक है, चलो बढ़ते हैं आगे। अगला हमारा जेपीएससी ए में क्वेश्चन आया हुआ है। ठीक है, ये क्वेश्चन हमारा जेपीएससी में आया था, बहुत आसान क्वेश्चन है। ये सीधे सीधे डिफिनीशन है। A jig is defined as a device, हमको जिग की डिफिनेशन पूछा है। A jig is defined as a device which option A holds and locates the workpiece and guides and control one more cutting tool. Option B hold and locate a workpiece during an inspection. पढ़ने की जरूरत ही नहीं फ्रेंड्स ऑप्शन, इसका ऑप्शन नंबर ए हमको साफ साफ दिख रहा है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही होगा कि हमारा जिग जो है वर्कपीस को भी लोकेट और होल्ड करता है और टूल को भी कंट्रोल और गाइड करता है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बोलता है what is the, what is known as the operation done to make periphery of grinding wheel concentric with axis in order to recover its lost shape। मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है, जब हमारा GRINDING WHEEL का शेप लॉस्ट हो जाएगा उसको हमें रिकवर करना है तो हम कौन सा ऑपरेशन करते हैं, हम ट्रूइंग करते हैं, truing of the grinding wheel. तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, ट्रूइंग। ठीक है, चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अ, अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, या ये भी आपका यूकेपीएससी ए में आया हुआ है। क्वेश्चन क्या बोलता है, क्वेश्चन बोलता है which of the following operation does not use a jig. इसमें से कौन से ऑपरेशन में हम जिग का इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो टैपिंग, रीमिंग, ड्रिलिंग और टर्निंग। तो फ्रेंड इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, टर्निंग। टर्निंग में हम फिक्सचर का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपको याद रखना है। क्या बोलता है, drill jig bushing are generally made of. जो हमारी ड्रिल जिग की बुशिंग्स होती हैं वो किसकी बनी होती हैं, high carbon steel, tool steel, cast steel या कास्ट आयरन। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, टूल स्टील। आपको ये ऑप्शन याद रखना है, ठीक है, कि ड्रिल जिग की बुशिंग हमारी टूल स्टील की बनी होती है। ठीक, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या बोलता है, which of the following is not true for the jig. इसमें से क्या जिग के लिए सही नहीं है, तो ये थोड़ा कॉन्फ्लिक्टिंग हो सकता है, बट आपको ये कैसे समझना है वो मैं आपको बताता हूँ। Option number A, they are used on drilling operation, बिल्कुल सही, हमारा जिग जो है ड्रिलिंग ऑपरेशन में इस्तेमाल होता है, जैसे कि टैपिंग, ड्रिलिंग, रीमिंग, ब्रोचिंग, ये ऑप्शन नहीं होगा। Option B, these guides the tool, बिल्कुल सही जी, हमारे टूल को भी गाइड करता है, वर्क पीस को भी लोकेट करता है, ये भी सही होगा, ये ऑप्शन, ये ऑप्शन गलत है। Option C, these hold the component, इस पे हम बाद में आएंगे। ऑप्शन डी में आते हैं इंक्रीज्ड मशीनिंग एक्यूरेसी, ठीक है, ये भी यहाँ कि हमारा जिग जो है मशीनिंग की एक्यूरेसी बढ़ा, तो ये ऑप्शन ए बी सी तो सही लग रहा है, बट बोल रहा क्वेश्चन बोलता है which of the following is not true for jig, jig के लिए क्या सही नहीं है, तो hold the component, option number C क्या दिया है, दीज होल्ड द कंपोनेंट, मतलब ये ऑप्शन गलत होगा। हमारा जिग जो है वर्क पीस को होल्ड करता है। अगर इसको ऐसा देखा जाए कि कंपोनेंट होल्ड करने की बात करता है तो ऐसा कुछ नहीं है, जिग हमारा वर्क पीस को होल्ड करता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा कि हमारा जिग जो है क्या काम नहीं करता है, दीज होल्ड द कंपोनेंट, ये हमारा जिग नहीं करता है। तो ये आपको टोटल सेट हो गए। अब मैं आपको कुछ होमवर्क क्वेश्चन दूंगा जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो भी लास्ट ईयर किसी न किसी पेपर में आए हुए हैं। प्लीज़ आप लोग ट्राई करिएगा कि आपको अगर नहीं आता है तो मुझे बताइएगा कौन सा क्वेश्चन नहीं आ रहा है, और आपको अगर आपको आता है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा मुझे कि आपको, अ, ये सारे क्वेश्चन आ रहे हैं और आप उसका ऑप्शन देने का ट्राई करिएगा, ठीक है। उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जब आपको कहीं भी डाउट होता है, मान लीजिए आपको ये, ये, ये कोई मेरा वीडियो मान लीजिए थर्टी मिनट्स का वीडियो बनता है, मान लो थर्टी मिनट्स का वीडियो बनता है, थर्टी मिनट दस सेकंड वीडियो बनता है, आप मान लो आपको जहां पे भी प्रॉब्लम आए, जिस क्वेश्चन में प्रॉब्लम आ रही है, आप उसका टाइम स्टैम्प कमेंट कर दीजिए मुझे। मतलब टाइम स्टैम्प मतलब बताता हूं मैं आपको, टाइम स्टैम्प का मतलब जैसे मान लीजिए मैंने कोई क्वेश्चन है, ये मैंने आपको लेक्चर दिया, आपको पाँच बज, अ, फाइव मिनट्स के बाद आप फाइव मिनट्स टेन सेकेंड के पॉइंट पे, वीडियो पॉइंट पे आपको कोई दिक्कत आ रही है तो सीधे सीधे आप कमेंट कर दीजिए फाइव डबल डॉट टेन, यहाँ पे आपको जो भी दिक्कत है लिख दीजिए, मैं सीधे सीधे इस, इस पर क्लिक करूंगा, वो सीधे वो वीडियो खुल जाएगा, ठीक है। चलो आपको समझ में आ गया ना कैसे कमेंट करना, कोई प्रॉब्लम होती है तो। तो अब मैं आपको कुछ होमवर्क क्वेश्चन देता हूँ, प्लीज इसका ट्राई कर दिएगा देने का आंसर, ठीक है। चलो पहला क्वेश्चन क्या है, होमवर्क क्वेश्चन पहला क्या आपकी स्क्रीन पे आ, आ गया होगा। The standard specification of a grinding wheel is A forty six M six V twenty one, it means a wheel of. देखो आपको चार ऑप्शन दिया हुआ है और आपको GRINDING WHEEL का आईएसओ स्पेसिफिकेशन दिया हुआ है, इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा प्लीज बताइएगा ए बी सी डी में से, ठीक है। मैंने ऑलरेडी आपको आईएसओ का डेजिग्नेशन ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है a lead screw with half nuts in a lathe. आप सबको मालूम होगा लेथ में हमारा हाफ नट का इस्तेमाल करते हैं, हम जो थ्रेड बनाते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट में उसमें हम हाफ नट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है, ठीक है। तो बोलता है a lead screw with half nuts in a lathe free to rotate in both direction has V threads, Whitworth threads, buttress thread या एक्मे थ्रेड। तो उसमें कौन सा थ्रेड होता है हमारे लीड स्क्रू में, ये पूछना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, ये क्वेश्चन आपको गेट मैकेनिकल में क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। और तो और लास्ट वाला भी गेट मैकेनिकल क्वेश्चन था। तो देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन बोलता है the hardness of a grinding wheel is is determined by hardness of abrasive grain, ability of the bond to retain abrasive, hardness of the bond या ability of the grinding wheel to penetrate the work piece. तो ये भी हमारा गेट का क्वेश्चन है, आप लोग प्लीज आंसर देते जाइए सबका, आप लोगों को आ रहा है तो। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्या बोलता है, नेक्स्ट बोलता है Reaming is a process used for, reaming का प्रोसेस हम क्यों यूज करते हैं, ये आपका प्रोडक्शन इंजीनियरिंग गेट का क्वेश्चन है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है creating a circular hole in metal, option number B है cutting a slot in existing hole surface, option number C है finishing an existing hole, option D making non circular holes in metals, ठीक है। अगला होमवर्क क्वेश्चन क्या है? अगला होमवर्क क्वेश्चन है a grinding wheel is said to be glazed if, ये आपका गेट पीआई का क्वेश्चन है। तो option number A grains have become blunt but do not fall out, gap between the grains is filled by swarf, it becomes black due to burning, part of wheel is chipped off, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बहुत अच्छा न्यूमेरिकल है FLYWHEEL से। अगर आपने FLYWHEEL का अभी तक मेरा चैप्टर नहीं देखा है तो प्लीज़ देख लीजिए। FLYWHEEL का मैंने दो वीडियो अपलोड किया, वो दो वीडियो देखने के बाद आपका FLYWHEEL से 90% चांस है कि आपको FLYWHEEL से कोई भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा, ठीक है। मैंने उसमें आपको अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल, बहुत ही अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल मैंने सॉल्व करवाया GRINDING WHEEL का, अरे GRINDING WHEEL बोला, FLYWHEEL का, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या बोलता है, if a flywheel having mass of 100 kg and radius of gyration 10 centimeter is rotating at 10 radian per second, its rotational kinetic energy will be. ये थोड़ा सा न्यूमेरिकल क्वेश्चन, बहुत ही आसान न्यूमेरिकल है, बिना कैलकुलेटर के इसको हम इजीली सॉल्व कर लेंगे, ठीक। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन क्या बोलता है? अगला क्वेश्चन आपका गवर्नर से क्वेश्चन है। अ, गवर्नर भी मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन किया हुआ है। तो गवर्नर क्या है? The height of what governor is, option G by omega square, G by two omega square, G by four omega square, G by eight omega square, G by ten omega square. ये क्वेश्चन आपका सी जी पी एस सी ए में आया था, ठीक है। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है? A flywheel absorbs 24 kilojoule of energy while increasing its speed from 210 RPS to 214 RPS. What will be its kinetic energy at 220 RPS? तो ये एक बहुत ही फेमस इक्वेशन है हमारी FLYWHEEL में, ये क्वेश्चन उससे आया हुआ है, ठीक है। प्लीज़ आप लोगों को क्वेश्चन नहीं आता, ये सब बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, ये सब ये आपका एस जी वी एन में क्वेश्चन आया था, ये, ये directly without calculator easily solve हो जाएगा। प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आप कहीं भी डाउट है बताइएगा मुझे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला होमवर्क क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है which of the following governors is not spring control. इसमें से कौन सा गवर्नर हमारा स्प्रिंग कंट्रोल नहीं है? Hartnell governor, Hartung governor, Wilson Hartnell governor या पोल्टर गवर्नर, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है the quality of machined surface depends upon, machine surface की क्वालिटी किस पे डिपेंड करती है? पहला the material of the work piece, दूसरा rigidity of machine work tool system, तीसरा कटिंग कंडीशंस, चौथा ऑल ऑफ द अबव।
ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन बोलता है the tool life of a cutting tool mainly depends on. हमारे कटिंग टूल की टूल लाइफ किस पे डिपेंड करती है? Cutting speed, tool geometry, ambient temperature या नन ऑफ द अबव। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे कुछ होमवर्क क्वेश्चंस हो गए और मैंने ऑलरेडी आपको पूरा क्वेश्चन ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया, होमवर्क क्वेश्चन मैंने आपको दे दिया, प्लीज़ इसका आंसर दीजिएगा। और फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, बिना लाइक किए मत जाना यार, वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना जो, जो जिनको रियली इस वीडियोस की नीड है। ठीक है, मैं प्रॉपर, प्रॉपर लेक्चर बना रहा हूँ, कोई भी बकवास नहीं दे रहा हूँ आप लोगों को, एकदम मतलब एग्जाम ओरिएंटेड क्लास है मेरी शादी। प्लीज़ जिनको भी नीड है इस वीडियोज़ की, प्लीज़ उन तक मेरा वीडियो शेयर कर दिए। ठीक है, तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि आपको ऐसी वीडियोज मिलती रहेंगे आगे। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.